नमस्कार, Kimantu Live में आपका तहे दिल से स्वागत है। YouTube मार्केटिंग सीरीज़ का ये हमारा तीसरा वीडियो है। इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि अगर हमें YouTube चैनल रन करना है और YouTube चैनल की ग्रोथ करनी है तो कंटिन्यूसली वीडियोस कैसे अपलोड करने हैं, उसका शेड्यूल कैसे रखना है, उसका टाइम टेबल क्या होना चाहिए। अगर हमें सोशल मीडिया पे भी अपने वीडियोस अपलोड करने हैं, हमारा वीडियो शेयर करने हैं, अगर हमें ज़्यादा व्यूअर्स चाहिए तो उसकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, ये हमारा आज का टॉपिक है। एक्चुअली होता क्या है कि जब हम नए नए YouTube चैनल बनाते हैं तब हमें बहुत जोश रहता है वीडियोस बनाने के लिए, काम करने के लिए। हम लोग देखते हैं कि जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं या फिर जो नए यूट्यूबर्स हैं वो क्या करते हैं कि जब चैनल शुरू होता है तो पहले हफ्ते में उनके एक दो तीन चार पाँच छः दस तक वीडियो आ जाते हैं, लेकिन जैसे जैसे दिन बीतते जाते हैं वैसे वैसे वो वीडियोज़ आने का स्पीड कम होता जाता है, गैप बढ़ने लगता है उसमें। क्योंकि क्या होता है कि पहले पहले जैसे मैंने बोला वैसे हम लोग जोश में रहते हैं, कुछ नयापन रहता है तो हमें इंटरेस्ट भी लगने लगता है और धीरे धीरे हमारा इंटरेस्ट उसमें से कम होता जाता है। अगर हमारा इंटरेस्ट उसमें से कम होता गया और ज़्यादा गैप आ गया हमारे दो वीडियो के बीच में अपलोडिंग में, तो हमारा चैनल YouTube के रैंकिंग में धीरे धीरे नीचे जाने लगता है। पर करे क्या, करे तो क्या करे, ये सवाल बहुत सारे लोगों के दिमाग में आने लगता है। क्योंकि कुछ लोगों को प्रॉब्लम ये हो जाता है कि उनके पास जो कंटेंट होता है वो कंटेंट ही ख़त्म हो गया होता है, और कुछ लोगों का YouTube चैनल के लिए जो बनाने का इंटरेस्ट होता है वो इंटरेस्ट ही ख़त्म होने लगता है। क्योंकि शुरू शुरू में तो लगता है कि बहुत बढ़िया है, बहुत हम प्रेजेंटेबल दिख रहे हैं, चार लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, हम लोग स्क्रीन पे आ रहे हैं, लोगों को अच्छा लगता है। पर बाद में पता चलता है कि एक दो वीडियो बनाना अलग बात है और कंटिन्यूसली YouTube के वीडियो बनाना अलग बात है। उसके लिए आपको प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है, उसके लिए आपको बहुत मेहनत की ज़रूरत पड़ती है और आपको कंसिस्टेंसी बना के रखनी पड़ती है। वो सब लोग बना के नहीं रख पाते और धीरे धीरे क्या होता है कि YouTube के जो दो वीडियो होते हैं उसमें से गैप बढ़ने लगता है और जैसे जैसे गैप बढ़ने लगता है YouTube के रैंकिंग में आपके वीडियोज़ नीचे नीचे जाने लगते हैं, आपके वीडियोज़ नीचे जाने लगते हैं तो आपका चैनल भी नीचे नीचे जाने लगता है। और जैसे चैनल नीचे नीचे जाने लगता है वैसे बहुत सारे लोग जिन्होंने एक साथ वीडियो बनाना चालू किया एक महीने में, उसमें से नाइन्टी परसेंट लोग YouTube छोड़ देते, मतलब वो YouTube को उतना इंटरेस्ट उतना इंटरेस्ट नहीं लेते YouTube में वीडियो बनाने में, या उनका उसकी तरफ देखने का नज़रिया बदल जाता है। बस दस परसेंट ही लोग ऐसे रहते हैं, वो लोग कंटिन्यूसली वीडियो बनाते रहते हैं क्योंकि वो किसी कॉज के साथ बनाते रहते हैं और उन्होंने कुछ ना कुछ मेहनत करने की अपनी तैयारी भी रखी होती है कि नहीं मुझे इतना तो मेहनत करना ही है, मुझे मेरा चैनल ग्रो करना है। तो पहले अगर आपने कभी नोटिस किया होगा कि पहली चीज़ ये है कि अगर आपको YouTube चैनल अपना सक्सेसफुल बनाना है तो जो सक्सेसफुल यूट्यूबर्स है उनके चैनल्स को आपका, आपको स्टडी करना पड़ेगा। मतलब आपका चैनल का आप टॉपिक एक बार डिसाइड कर लिया आपने कि जैसे रेसिपी आपका टॉपिक है, ट्यूटोरियल आपका टॉपिक है, या फिर आप कोई डिजिटल मार्केटिंग का चैनल बना रहे, ट्रैवलिंग व्लॉग बना रहे, या फिर कोई पॉलिटिकल आप डिस्कशन कर रहे, एक्सप्लेनेशन कर रहे, तो जो कोई भी आपका टॉपिक हो, पहली चीज़ आपको क्या करनी होगी कि जो भी आपके टॉपिक से रिलेटेड चैनल्स है, वो सक्सेसफुल यूट्यूबर्स है, उनको आपको फॉलो करना है, उनके हैबिट्स देखने हैं आपको, वो किस तरह से वीडियो अपलोड करते हैं, किस तरह से खुद को प्रेजेंट करते हैं, किस तरह से बात करते हैं। अगर आपने ये स्टडी किया है तो आपका YouTube चैनल ग्रो करने में आपको मदद मिलेगी। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अगर मुझे आज रेसिपी का चैनल चालू करना है तो आज मैं नींद से उठ जाता हूँ, मोबाइल लेता हूँ, चैनल चालू कर देता हूँ, मैं स्टडी नहीं करता। आपको स्टडी करना है कौन सा YouTube चैनल टॉप पे है और वो टॉप किसकी वजह से है। तो अगर आप ये वजह ढूंढने लगोगे तो इस सारी वजहों में आपको एक वजह मिल जाएगी जो सारे YouTube चैनल्स में सेम है, जो YouTube चैनल सक्सेसफुल है वो वो है कंसिस्टेंसी। मतलब जो भी यूट्यूबर सक्सेसफुल यूट्यूबर्स है, उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने अपने एक शेड्यूल बना के रखा है कि वो शेड्यूल से वो वीडियोस YouTube पे अपलोड करते रहते हैं और वो अपना जो शेड्यूल है वो स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं। मतलब अगर उसने डिसाइड किया है कि मैं दिन में एक वीडियो बनाऊंगा ही, तो दिन में एक वीडियो बनाएगा ही वो टॉपिक के ऊपर। ये ये नहीं करेगा कि ये मेरा पार्ट टाइम जॉब है, मैं मेरा घर संभाल के या जॉब संभाल के मैं करूँगा। उसके लिए YouTube का वीडियो बनाना प्राइमरी जॉब है। और जब तक YouTube आपके प्रायोरिटी पे नहीं आता, जब तक आप ये शेड्यूल नहीं बनाते, तब तक आपका YouTube चैनल ग्रो नहीं करेगा। अब शेड्यूल बनाना है मतलब क्या करना है आपको, कम से कम आपको दिन में एक वीडियो तो अपलोड करना ही है जो आपके टॉपिक से रिलेटेड है। अगर आप नहीं करोगे तो जैसे मैंने बोला आपका चैनल रैंकिंग में नीचे चला जाएगा, दिखेगा नहीं, और जो उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएगा, रिसेंटली वीडियो बनाएगा, उसका चैनल ऊपर आ जाएगा और लोग वो चैनल देखने लगेंगे और आपके वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं रहेगा, आपकी मेहनत का कोई मतलब नहीं रहेगा। क्योंकि अगर आपका चैनल नीचे चला गया, कोई देखेगा ही नहीं, तो आप कितने भी बढ़िया वीडियो बनाओ उसका कोई मतलब नहीं रहेगा। तो हम आपको हमेशा टॉप में रहना है। उसके लिए आपको क्या करना है, कम से कम दिन में आपको एक वीडियो बनाना है। एक से ज़्यादा बना सके आप, कोई बात नहीं। अब आप बोलोगे एक से ज़्यादा वीडियो कैसे बनाएंगे? अगर आप 10 मिनट के वीडियो बना रहे हैं, आप 15 मिनट के वीडियो बना रहे हैं, तो आप एक से ज़्यादा वीडियो बना सकते हैं। मतलब मैं हिस्ट्री का वीडियो बनाता हूँ मराठी में, जो मेरा चैनल आपने देखा होगा तो, तो एक एक वीडियो दो दो घंटे का हो जाता है कभी कभी। तो दो घंटे का वीडियो बनाना मुश्किल है, मतलब दो घंटे के दो वीडियोज़ नहीं बना सकता मैं एक ही दिन में, क्योंकि वो शूट करना है, बाकी सारी चीज़ें करनी है, वो मैं नहीं कर सकता। पर पंद्रह मिनट का अगर मैं कोई वीडियो बना रहा हूँ, आधे घंटे का कोई वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं दिन भर में चार वीडियो तो बना सकता हूँ। जितने वीडियो आप ज़्यादा बनाओगे उतना आपका चैनल अप करेगा। अब आपको क्या करना है कि आपको पहले डिसाइड करना है कि आप दिन में कितना वीडियो बनाओगे, एक वीडियो बनाओगे, चार वीडियो बनाओगे। अब ये आपने तय कर लिया कि इतना वीडियो बना रहे हैं और आप बना भी रहे, अब हम मान के चलते कि आपने जो डिसाइड किया उतने वीडियो आप बना रहे। अब ये वीडियो आप पोस्ट कब करोगे YouTube पे? हमेशा ध्यान में रखो कि सोशल मीडिया में जितने भी चैनल्स हैं, मतलब सोशल मीडिया में अलग अलग आपको प्लेटफॉर्म्स मिलेंगे, फेसबुक है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, YouTube है।
इसका वीडियो पोस्ट करने का टाइम अलग अलग है। मतलब एक ही आदमी एक ही टाइम पे फेसबुक को विजिट नहीं करता, YouTube को विजिट नहीं करता, और जब वो YouTube देखता है तो वो फेसबुक नहीं देखता। फेसबुक देखने का टाइम अलग है, YouTube देखने का टाइम अलग है। मतलब कोई आदमी अगर आप बोलोगे कि सुबह आप 10 बजे वीडियो पोस्ट कर दोगे, मतलब आपने नया वीडियो बनाया सुबह 10 बजे पोस्ट कर दे, और आज तो मंडे है, तो मंडे को तो मैं आपका वीडियो देखूंगा नहीं सुबह 10 बजे, क्योंकि मुझे ऑफिस जाना है, मुझे ट्रेन पकड़नी है, ऑफिस में जाने के बाद भी मेरे को उधर पे बहुत सारे टेंशन है। तो आपका वीडियो आएगा तो भी मैं क्या करूँगा, नोटिफिकेशन में स्वैप कर दूंगा और आपका वीडियो नीचे चला जाएगा। मतलब क्या हो गया, आपने गलत टाइम पे वीडियो पोस्ट किया, इसकी वजह से आपका वीडियो दिखा नहीं। ये जो YouTube के बारे में होता है यही फेसबुक के बारे में होता है, ट्विटर के बारे में होता है। तो फेसबुक और ट्विटर पे कब पोस्ट करना है ये हम बाद में देख लेंगे अलग वीडियो में, इसमें हम खाली YouTube की बात करेंगे अभी। अगर आपको YouTube पे अपना वीडियो पोस्ट करना है तो आपको अगर वर्किंग डेज है आपने, मतलब मंडे से फ्राइडे पकड़ लो आपकी, इस वर्किंग डेज में अगर कोई आपका वीडियो पोस्ट कर रहे हो तो ये वीडियो आपको सुबह 12 बजे से इवनिंग में 4 बजे तक पोस्ट करना है। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि वीडियो देखना हमारे लिए एक रिलीफ की बात होती है। हम सब लोग क्यों वीडियो देखते हैं, चलो कुछ रिलीफ मिल जाए हमें, कुछ एंटरटेन मिल जाए, कोई नई चीज़ सीखे। पर हम रिलैक्स मोड में कब होते हैं? जब मैं ऑफिस से निकलता हूँ घर आने के लिए 5 बजे के बाद में, 4 बजे के बाद में, तो थोड़ा मैं रिलैक्स रहता हूँ। या मैं ऑफिस में गया भी हूँ तो मैंने सुबह का मेरा टारगेट ख़त्म कर दिया होता है, अब मैं थोड़ा रिलैक्स मोड में होता हूँ 4 बजे के बाद में, चलो यार कुछ तो अभी देख सकता हूँ, दो चीज़ें क्या देखी। तो मेरा कोई फेवरेट यूट्यूबर है भी तो भी उसका वीडियो देखना है मुझे, तो मैं कब देखूंगा, वो 4 बजे के बाद ही देखूंगा, 4 बजे से लेकर रात के 8 बजे तक देखूंगा। मतलब ये छोटे मोटे जो वीडियो रहते हैं 10-15 मिनट वाले, वो सारे वीडियो लोग कब देखते हैं, ट्रैवलिंग में देखते हैं। जब मैं ऑफिस से घर आ रहा हूँ और मुझे पता है कि ये यूट्यूबर बहुत अच्छी बात करता है पॉलिटिक, पॉलिटिक्स के ऊपर और मुझे बात सुनना पसंद है, मुझे टाइम ही नहीं मिलता उसकी बात सुनने के लिए, पर मुझे ऑफिस से घर आने में मेरे बस में मुझे 15 मिनट का टाइम मिल जाता है, तो अगर वो ही टाइम पे वो आपका नोटिफिकेशन पॉपअप हो जाएगा तो वो मैं देख लूँगा। या फिर मैं घर आ गया, मैंने थोड़ा सा चाय नाश्ता वगैरह कर लिया, रिलैक्स हो गया, अभी थोड़ा मैं बैठा हुआ आराम से, तो मैं वो वीडियो देख लूँगा, जो चीज़ मुझे सीखनी है, जो मुझे समझनी है, क्योंकि अभी मेरे पास क्या है, टाइम भी है, मेरे पास इंटरेस्ट भी है और अभी मेरा माइंड भी थोड़ा रिलैक्स है। तो वर्किंग आवर्स में या वर्किंग डेज़ में अगर आप जब वीडियो डालोगे तो वर्किंग डेज़ में आपको वीडियो डालना है 12 बजे से लेके 4 बजे के बीच में। और अगर आज आपका वर्किंग डे नहीं है, आपका हॉलीडे है, हॉलीडे का मतलब क्या हो गया, आपका सैटरडे संडे ऑफ होता है। नॉर्मली IT industry में हमारे सैटरडे संडे ऑफ होता है, तो आपको सैटरडे संडे अगर वीडियो पोस्ट करना है तो वो आपको सुबह 7 बजे से लेके सुबह 10 बजे के बीच में पोस्ट करना है। क्या होता है कि मैं फ्राइडे को बहुत एग्जॉस्ट हुआ होता हूँ, मैंने हफ्ते भर पूरा काम किया होता है ऑफिस में, और आज अब मैं घर आता हूँ, घर आने के बाद मैं सो जाता हूँ क्योंकि मुझे अब ज़्यादा तकलीफ नहीं चाहिए। लेकिन सैटरडे को मैं फ्री होता हूँ सुबह, मेरा माइंड फ्रेश होता है। संडे को भी मैं फ्री होता हूँ सुबह, और 10 बजे तक उठ के मैं हमेशा मेरा चाय कॉफ़ी नाश्ता वगैरह करके बैठ जाता हूँ। उतने में अगर मेरे फेवरेट यूट्यूबर कोई पॉपअप कर दे तो 10-15 मिनट का वीडियो तो मैं आराम से देख लूँगा, क्योंकि मुझे वो देखना ही होता है। वो यूट्यूबर मुझे अच्छा लगता है, उसका व्लॉग मुझे अच्छा लगता है, वो जो बातें करता है वो मुझे अच्छा लगता है, और वही टाइम पे कि मैं सुबह सुबह फ्रेश माइंड में आता है वीडियो तो मैं आराम से देख लेता हूँ। ये टाइम है आपका हॉलीडेज़ का, वीकेंड्स का, कि आपको वीडियो कब पोस्ट करना है। सुबह सात बजे से लेके दस बजे के बीच में अगर वीडियो पोस्ट करोगे तो ज़्यादा लोग आपका वीडियोस देखेंगे। उसके साथ आपको एक चीज़ और ध्यान में रखनी है, वो चीज़ ये है कि बहुत सारे हॉलीडेज़ भी आते हैं बीच में। मतलब अपने इंडिया में तो आप देखोगे तो हम लोग काम कम करते हैं, अपने हॉलीडेज़ ज़्यादा है, अलग अलग हॉलीडेज़ है। तो वो अलग अलग हॉलीडेज़ का अपने पास पहले से शेड्यूल होना चाहिए कि कौन सा हॉलीडे कौन से दिन को आता है, उस हॉलीडे के स्पेशल क्या है। तो आपका जो भी टॉपिक है, मतलब आप रेसिपी बना रहे हो तो फॉर एग्जांपल दिवाली की क्या रेसिपी होती है, तो आपको दिवाली रेसिपी का एक स्पेशल वीडियो बनाना है उस हॉलीडे में। या फिर आप ईद बना रहे हो, या फिर आप कोई दूसरा हॉलीडे आपका होली है, दशहरा है, ये चीज़ें क्या है। तो मैं मेरे YouTube चैनल के टॉपिक के हिसाब से कौन सा वीडियो उस हॉलीडे के लिए बनाऊंगा जो लोगों को देखने को अच्छा लगेगा, ये मुझे पहले से शेड्यूल करना है, मुझे प्लान करना है। और दूसरी चीज़, उस हॉलीडे के हिसाब से मुझे वो वीडियो क्या करना है, अपलोड करना है मेरे YouTube पे, कि तो नोटिफिकेशन लोगों को चला जाए। मतलब दिवाली के टाइम पे अगर आप सुबह सुबह छः बजे वीडियो अपलोड करोगे या आप बारह बजे तक वीडियो अपलोड करोगे तो कोई देखेगा नहीं, क्योंकि सुबह उठ के सबको स्नान करना होता है, पटाखे वगैरह फोड़ने होते हैं, आप कोई भगवान के दर्शन के लिए वगैरह निकलते हो सुबह सुबह, तो सुबह तो आपका वीडियो कोई देखेगा नहीं। लेकिन दोपहर के बाद सब लोग आराम से हो जाते हैं, खाना पीना हो गया, अब आराम रिलैक्स, चलो क्या करें। तो आप चार बजे से लेके छः बजे तक दिवाली के दिनों में वीडियो डालोगे पहले दो दिनों में, तो हो सकता है आपकी वीडियो लोग ज़्यादा देखें। वही दशहरा की आप चीज़ करोगे तो दशहरा की चीज़ अलग है। दशहरे का जो हम जो दशहरे का सेलिब्रेशन करते हैं, अभी नॉर्थ में तो वो होता ही बड़ा सेलिब्रेशन रात भर पूरे इवनिंग में। महाराष्ट्र में भी जो सेलिब्रेशन होता है वो शाम को एक छः बजे से लेके नौ बजे तक चलता है। तो दशहरा में आप छः बजे से लेकर नौ बजे तक कोई वीडियो डालोगे तो कोई देखेगा नहीं, और कोई अगर आया वीडियो तो नोटिफिकेशन स्किप कर देगा और आपका वीडियो नीचे चला जाएगा, वो देखेगा नहीं। तो दशहरा में आपको क्या करना है, सुबह दस बजे से लेके एक बजे के बीच में आपका वीडियो पोस्ट करना है। तो ऐसे अलग अलग हॉलीडेज़ का अलग अलग शेड्यूल है, तो सारा अभी मैं इधर पे नहीं बता सकता, वो कुछ शेड्यूल है वो आपको अपने हिसाब से सोचना पड़ेगा, आपके दिमाग आपको लगाना पड़ेगा, वो सारी चीज़ों का स्टडी करना पड़ेगा। और आप मेरी बात का यकीन कीजिए, जो सक्सेसफुल यूट्यूबर्स है वो इस शेड्यूल को और प्लानिंग को फॉलो करते हैं। उनको लोगों की हैबिट पता होती है, कौन से टाइम पे कौन फ्री रहेगा, कौन से टाइम पे वीडियो आगे जाएगा। या फिर कोई कंपनी रहती है एडवर्टाइजिंग करने के लिए, उसने अगर किसी डिजिटल मार्केटिंग कंपनी को हायर किया है, जैसे लोग हमारे डिजिटल मार्केटिंग कंपनी को हायर करते हैं उनका मार्केटिंग करने के लिए, तो डिजिटल मार्केटिंग कंपनी के पास एक्सपर्टाइज होती है, उनके पास सालों का एक्सपीरियंस होता है कि कौन सा वीडियो कब अप जाता है या कौन से वीडियो को कब रिस्पॉन्स मिलता है। तो डिजिटल मार्केटिंग कंपनी आपको साल भर का एक शेड्यूल बना के देती है, आप वो शेड्यूल से चलते रहोगे तो आपको ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलता है। तो शेड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके YouTube चैनल के लिए। तो पहले आपको क्या करना है कि पहले आपको पता लगाना है कि आपकी कैपेसिटी कितनी है, आप कितने वीडियोस बना सकते हो। दूसरी चीज़, वो वीडियोस बनाने के बाद आप जो पोस्ट करने का टाइम है, मतलब वीडियोस बनाने का टाइम नहीं, वीडियोस पोस्ट करने के टाइम के लिए भी आपको स्ट्रिक्ट रहना है उसके ऊपर कि मैं इसी टाइम में उसको पोस्ट करूँगा, आपको टाइम निकालना है। ऐसे नहीं कि यार मैं अभी वीडियो बनाने का पोस्ट करने का टाइम हो गया, मैं सब्जी लेने नीचे गया या मैं कुछ टीवी मेरा सीरियल आ रहा है पॉपुलर में वो देखना छोड़ना नहीं चाहता। आप ऐसी बातें करोगे तो आपका चैनल ग्रो नहीं होगा, क्योंकि आपका वीडियो बाय डिफ़ॉल्ट नीचे चला जाएगा, वो टाइम पर नहीं आएगा। तो तो ये पहली चीज़ हो गई आपके वीडियो चैनल के लिए। अब दूसरी चीज़ है कि मुझे ये सारे वीडियोज़ है जो मैंने अभी शेड्यूल बनाया, मैंने प्लानिंग किया, मैंने सारी चीज़ें की, पर मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिलता। शुरुआत में आप अगर आपका YouTube चैनल नया है तो आपको रिस्पॉन्स मिलता ही नहीं। क्यों चीज़ें क्यों नहीं आपको रिस्पॉन्स मिलता? क्योंकि लोगों को आपके YouTube चैनल का नाम ही पता नहीं होता, चाहे आपका कंटेंट कितना भी अच्छा हो, लोग नहीं जानते कि अरे यार ये भी एक नया YouTube चैनल आया है। और जब तक आपके YouTube चैनल को व्यूज़ नहीं मिलते, जब तक आपके YouTube चैनल पर एंगेजमेंट नहीं बढ़ता, तब तक YouTube भी आपके चैनल को ऊपर नहीं लेके आता। तो उसकी वजह से क्या होता है कि हमारे YouTube चैनल्स को व्यूअर्स मिलना या subscriber मिलना मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए हमें ये करना पड़ता है कि हमें ही हमारे YouTube चैनल की एडवर्टाइज़ करनी पड़ती है। तो ये पार्ट आता है अभी शेयरिंग का। तो पहले वाला जो हमने पार्ट देखा वो शेड्यूलिंग का पार्ट था, अभी हमारा आ गया शेयरिंग का पार्ट। तो हमें हमारा YouTube चैनल का लिंक्स या हमें हमारे वीडियोस का लिंक्स शेयर करना है, हमें फेसबुक पे शेयर करना है, ट्विटर पे शेयर करना है, इंस्टाग्राम पे शेयर करना है, हमें शेयर करना है। तो अगर आप मुझसे पूछोगे कि क्या हमें शेयरिंग करना चाहिए, अगर आप आपका YouTube चैनल नया है और आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है या डिजिटल मार्केटिंग का कैसे करते हैं, या आप घर से कर रहे हो, आप कोई डिजिटल मार्केटिंग कंपनी हायर नहीं कर सकते, या आपके पास कोई और एडवर्टाइजिंग का ज़रिया नहीं है, तो फिर आपके पास कोई रास्ता नहीं बचता। आपको सारे इधर पे जाके आ, क्या बोलते हैं हम लोग, सारे सोशल मीडिया पे जाके आपको वो आपका वीडियो शेयर करना ही पड़ेगा। पर बाय डिफ़ॉल्ट अगर बात करोगे तो आपने कभी देखा है कि जो YouTube चैनल सक्सेसफुल हुआ है उसने अपना वीडियो कभी शेयर किया है कहीं किसी जगह पे, या एडवर्टाइज़ कर रहे हो अपनी किसी जगह पे, एडवर्टाइज़ कर भी रहे होंगे वो, तो अपन उनका जब चैनल सक्सेसफुल हो जाता है तो चैनल का हाइप बना के रखने के लिए कर रहे होते हो, इसके लिए नहीं कर रहे होते कि लोग मेरे चैनल देखने के लिए आए, कोई मेरा चैनल देखने के लिए नहीं आता, इसलिए वो एडवर्टाइज नहीं कर रहे होते। तो कंटेंट जो आपका होता है, हमेशा से ये चीज़ हर जगह पे लागू होती है कि आपका कंटेंट ही किंग होता है। अगर आप YouTube का चैनल बना रहे हो, किसी ऐसे कंटेंट के ऊपर बना रहे हो जिसकी लोगों को जानकारी ही नहीं है, और आप ऑनेस्टली वो जानकारी देने का <clears throat> प्रोसेस कर रहे हो, ऑनेस्टली वो जानकारी देने का प्रयास कर रहे हो आप लोगों को, तो आपके YouTube चैनल पे लोग आएंगे ही आएंगे। मतलब अभी मैं छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में बात करता हूँ मराठी में, तो बहुत सारी जानकारियाँ ऐसी है छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में जो लोगों को है ही नहीं। बहुत सारे बुक्स लोग पढ़ना चाहते हैं, लेकिन वो बुक्स कौन से पढ़े लोगों को पता है ही नहीं, उनके बुक्स के रिव्यूज़ लोगों को पता नहीं, लोगों को ऑथर्स ही पता नहीं कि हम क्या करें।
तो मैं अगर इस मेरा जो चैनल, मेरा जो प्लेलिस्ट चलता है शिवगाथा नाम के छत्रपति शिवाजी महाराज का, वो ये जानकारी लोगों को मुहैया करता है जो अब उनको बाकी किसी चैनल पे आसानी से देखने के लिए नहीं मिलती। तो ये मेरा क्या हो गया, यूनिक सेलिंग पॉइंट हो गया कि ये जानकारी आपको Kimantu Live वेबसाइट पे ही देखने को मिलेगी, तो लोग आपके चैनल पे विजिट करने लगेंगे। तो सबसे पहले चीज़, शेयरिंग करने से पहले आपको आपके चैनल का एक यूनिक सेलिंग पॉइंट आइडेंटिफाई करना है कि जो जानकारी आपके पास ही मिलेगी, और आपके पास मिलने के बाद भी जो जानकारी आप लोगों को दोगे वो जानकारी जो रहेगी वो जानकारी ऑथेंटिक रहेगी। वो ऐसा नहीं हो कि उसके कोई चोरी चोरी की हुई जानकारी है, इधर से कुछ चुरा के आप इधर बात कर रहे हो या कोई आ, अलग ही बात कर रहे हो टॉपिक छोड़ के, ऐसा नहीं होना चाहिए। कंटेंट आपका मेन होना चाहिए, क्वालिटी होना चाहिए, यूनिक होना चाहिए। अगर आपका कंटेंट क्वालिटी है, अगर आपका कंटेंट यूनिक है, तो लोग उस कंटेंट को ढूंढते ढूंढते आपके चैनल तक आ जाएंगे। आपको कहीं भी आपके चैनल की एडवर्टाइज करने की ज़रूरत नहीं, कुछ शेयरिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं। पर अगर आप कोई एक कॉमन YouTube चैनल चला रहे हो, आप एक जनरलाइज टॉपिक के ऊपर YouTube चैनल चला रहे हो, मतलब रेसिपी एक जनरलाइज टॉपिक है, बहुत सारे रेसिपीज़ के चैनल बन गए, इतने हो गए, मिलियंस ऑफ रेसिपीज़ के चैनल है, तो रेसिपी क्या हो गया, मेरा जनरलाइज चैनल हो गया। तो आपको आपका चैनल भीड़ में अलग कैसे दिखता है, ये प्रूव करने के लिए आपको कुछ तो अलग करना पड़ेगा आपके चैनल में। अगर रेसिपी आप बनाते हुए, मतलब आप बिरयानी बनाने की रेसिपी सिखा रहे हो लोगों को, तो भी आपकी बिरयानी बनाने की रेसिपी में क्यों देखो, आपका प्रेजेंटेशन कुछ अलग है, आपका बात करने का तरीका कुछ अलग है, आप जो टेस्ट सिखा रहे हो अलग है, आप रेसिपी में कुछ स्पाइसेस यूज़ कर रहे हो अलग है, वो मुझे पता लगना चाहिए। मतलब अभी आपने देखा होगा मराठी में कोई गावा, मराठी में हमारे कुछ बहुत रेसिपी के चैनल चलते, तो कोई गांव में रहती है, रूरल एरिया में कोई ग्रैंड मदर रहती है, तो ग्रैंड मदर जो बनाती है बिरयानी या ग्रैंड मदर जो मटन करी वगैरह बनाती है, तो उसका चैनल लोग खूब धूमधाम से देखते हैं। क्यों देखते हैं? कि वो स्पेशलाइजेशन हो गया कि ग्रैंड मदर के हाथ का नुस्खा रेसिपी का। अभी हम लोग होटल में जाके बहुत सारे मटन करी या चिकन करी हमने ट्राई कर ली, अभी ग्रैंड मदर के हाथ का पुराना नुस्खा, उसके जो स्पाइसेस है वो हाथ से बनाती है, वो देखने में लोगों को मज़ा आता है। तो पहली चीज़ क्या हो गया आपका यूनिक सेलिंग पॉइंट हो गया उसमें कि ये यूनिक कुछ तो रेसिपी बना लिया आपने। बाद में आपने उसमें थोड़ा ब्रांडिंग मटेरियल जोड़ दिया, आपने अपने चैनल का ब्रांडिंग किया कि ग्रैंड मदर के हाथ का नुस्खा है, तो आप देखने के लिए चले जाओ, तो लोगों को ये देखने के लिए अच्छा लगता है। तो पहले आपको ये सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। ये चीज़ें आप नहीं करोगे और ये चीज़ें किए बिना अगर आप आपकी वीडियो शेयर कर रहे हो किसी भी फेसबुक पे या ट्विटर पे या इंस्टाग्राम पे, आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलने वाला, क्योंकि लोग देख देख के थक गए हैं अभी। अगर मैं भी बोलूँगा कि मैं हिस्ट्री के ऊपर बात करूँगा और मैं कोई यूनिक नहीं दूंगा लोगों को, तो लोग देख देख के थक गए। अभी छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम सबको पता है, उनके ऊपर अब तक हज़ारों में किताबें लिखी गई है, तो उनके बारे में सब लोग जानते हैं। कुछ तो मेरे पास होना चाहिए जिसमें लोगों का इंटरेस्ट है और जो यूनिक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। उसके बाद तो पहले अगर आप मुझसे पूछोगे कि क्या मुझे फेसबुक पे ट्विटर पे शेयर करना पड़ेगा, तो मैं कहूँगा नहीं करना पड़ेगा आपको। आप कुछ ढूंढो अपने अंदर ऐसा कि जो शेयर करने की आपको नौबत ही नहीं आए।
पर फिर भी आप अगर इनिशियल स्टेज में हो, मतलब मैं भी अभी इनिशियल स्टेज में हूँ, मैं चाहता हूँ लोग मेरे चैनल के बारे में जानें, तो मैं फेसबुक पे मेरे सारे वीडियोज़ है वो सारे वीडियो शेयर करने के लिए जाऊँगा। अब मैं फेसबुक पे शेयर करने के लिए जाऊँगा तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में क्या होता है कि मैं मेरे प्रोफाइल पे अपडेट कर दूँ, या फिर मैं मेरा एक पेज बना देता हूँ, मैं मेरा एक ग्रुप बना देता हूँ, उधर जाके मैं अपलोड कर दूँ। तो उधर पे अपलोड करके आपका व्यूअर काउंट नहीं बढ़ने वाला, क्योंकि आपके प्रोफाइल में ज़्यादा से ज़्यादा कितने लोग रहेंगे, पाँच हज़ार लोग रहेंगे। पाँच हज़ार लोगों में से कितने लोगों का इंटरेस्ट है जिसमें आप YouTube का चैनल बना रहे हो सब्जेक्ट देखने के लिए, बहुत कम लोगों का इंटरेस्ट रहेगा। उसके बाद अगर पेज भी बनाते हो तो वो पेज कितने लोग लाइक करते हैं। तो अगर आप फेसबुक पे भी कुछ पोस्ट कर रहे हो तो आपको ऐसी जगह पे पोस्ट करना है जहाँ पे जो आपका सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट के इंटरेस्टेड लोग हैं। कोई ग्रुप रहेगा, मतलब आप फेसबुक पे कोई रेसिपीज़ का ग्रुप रहेगा, इंडियन रेसिपीज़ का ग्रुप रहेगा, साउथ इंडियन रेसिपीज़ का ग्रुप रहेगा, या गुजराती रेसिपीज़ का ग्रुप है, बंगाली रेसिपीज़ का ग्रुप है, रहते ग्रुप लोगों के। उधर पे जाके अगर आप अपना वीडियो पोस्ट करोगे तो आपके वीडियो को ज़्यादा आपके व्यूअर्स मिलेंगे, क्योंकि उधर पे वो इंटरेस्टेड लोग हैं जो आपके चैनल को देखना चाहते हैं। इसका मतलब है कि वो ऑडियंस है, वो ऑडियंस आप जो सब्जेक्ट बोल रहे हो सब्जेक्ट सुनना चाहते हैं। ऐसे जितने बहुत सारे ग्रुप रहेंगे वो सारे ग्रुप पे अगर आप आपका वीडियो पोस्ट करते जाओगे तो धीरे धीरे क्या हो जाएगा कि क्यूरियोसिटी बढ़ता जाएगा और आपका कंटिन्यूटी रहेगा वीडियोस का, कि आपका वीडियो आता है, हफ्ते में आता है, चार दिन में आता है, दो दिन में आता है, तो कंटिन्यूटी की वजह से लोग आपके चैनल को तवज्जो देने लगेंगे, आपको सीरियसली लेने लगेंगे और आपका चैनल धीरे धीरे ग्रो करने लगेगा। मतलब अब मैं भी क्या करता हूँ कि मैं जो छत्रपति शिवाजी महाराज के ऊपर जो वीडियो बनाता हूँ तो जो भी छत्रपति शिवाजी महाराज से रिलेटेड मुझे फेसबुक पे ग्रुप मिलते हैं मैं उस पर पोस्ट करता हूँ, जेन्युइनली पोस्ट करता हूँ। कई लोग क्या करते हैं, वीडियो को एडमिन क्या करते हैं, रिजेक्ट कर देते हैं। चलो रिजेक्ट कर दिया, कोई इशू नहीं, हम लोग बुरा नहीं मानते, उनका ग्रुप है, रिजेक्ट करने का उनको हक है, तो वो ग्रुप को हम छोड़ देते हैं। पर बहुत सारे लोग होते हैं वो एक्सेप्ट कर लेते हैं रिक्वेस्ट, मेरे जो वीडियो जाते हैं वो लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो क्या होता है, छत्रपति शिवाजी महाराज को मानने वाले मुझे दस हज़ार लोग एक ही जगह मिल जाते हैं एक ग्रुप में से। दस हज़ार में से अगर पचास लोग भी देख ले तो थोड़ा बहुत तो क्या हो जाता है, मुझे नया ऑडियंस मिल जाता है। पर उतना मेहनत तो आपको करना ही पड़ेगा कि जब आप स्टार्टिंग में है तो फेसबुक में जाके आपको ग्रुप ढूंढने पड़ेंगे, मेहनत करना पड़ेगा। अगर आप ट्विटर पे पोस्ट कर रहे हो तो ट्विटर पे आपको चीज़ें ढूंढनी पड़ेंगी कि अब ट्विटर पे कौन सा हैंडल है जो ट्रेंड कर रहा है, और आपको आपका जो वीडियो का टॉपिक है वो वीडियो का टॉपिक उस हैंडल से कनेक्ट करना पड़ेगा कुछ ना कुछ डिस्क्रिप्शन लिख के, क्योंकि करंट हैंडल को ही अगर आप फॉलो करोगे तो ये आपका वीडियो लोग देखेंगे। अगर आप वीडियो पोस्ट कर रहे हो लेकिन उसका कोई हैंडल नहीं है, कोई उसको देख नहीं रहा है, कोई पता ही नहीं किसने अपलोड किया, क्या किया, वो रैंकिंग में ऊपर नहीं आएगा। तो ये आपका क्रिएटिविटी हो गया अभी कि आप ट्विटर पे आप जाओगे, ट्विटर पे क्या ट्रेंड कर रहा है आप देखोगे, जो हैंडल ट्रेंड कर रहा है उसको आप आपके वीडियो के सब्जेक्ट से किस तरह से लिंक कर सकते हो, ये आपके ऊपर हो गया। ये अगर आप करोगे तो पॉसिबिलिटी बढ़ जाता है कि लोग वो हैंडल के बहाने से तो भी आपका वीडियो देख लेंगे, वो दिन जो लोग ट्विटर पे आ गए हो। तो ये YouTube का आपका थोड़ा सा स्ट्रेटेजी होगा।
इंस्टाग्राम की चीज़ अलग है। इंस्टाग्राम पे लोग क्या आते हैं कि जल्दी जल्दी आते हैं देखने के लिए। इंस्टाग्राम पे वीडियो देखना है तो भी लोगों को स्वीट वीडियो देखना अच्छा लगता है, कोई बड़ा वीडियो देखना अच्छा नहीं लगता। तो अगर आपको इंस्टाग्राम पे पोस्ट करना है तो आप क्या कर सकते हैं, बढ़िया थंबनेल बना सकते हैं आपकी वीडियो का जो लोगों को अट्रैक्ट करे। तो इंस्टाग्राम के अगर आपको मार्केटिंग करनी है अपनी वीडियो की तो आप क्या कीजिए, डायरेक्टली वीडियो उधर पे पोस्ट मत कीजिए। आप कर भी नहीं सकते बड़ा वीडियो हो तो, पर डायरेक्टली कीजिए मत। आप वीडियो का अच्छे से एक थंबनेल बनाइए जो इंस्टाग्राम के साइज़ में होता है वो, और हर बार वो थंबनेल अपलोड करते रहिए। ये अगर आप अपलोड करते रहोगे इंस्टाग्राम पे तो लोगों की क्यूरियोसिटी हो जाएगी। मतलब कल आपको अगर 50 वीडियो हो गए आपके, कल आपको 100 वीडियो हो गए, और जैसे आप रेसिपी का चैनल बना रहे हो तो आप क्या कर लोगे, रेसिपी के अगर आप बढ़िया बढ़िया थंबनेल्स बनाओगे, बैनर्स बनाओगे तो बैनर्स में लोग इंटरेस्ट लेने लगेंगे और हो सकता है कोई उधर से आपके YouTube चैनल को आ जाए। दूसरी एक चीज़ आप इंस्टाग्राम पे कर सकते हो, अगर आपके पास रिसोर्सेस है और आपके पास टाइम है, पैसा है, तो आप छोटा सा वीडियो बना सकते हो इंस्टाग्राम पे डालने के लिए। जैसे मैं कोई जी I F बना लूँ या मैं छोटा सा एनिमेशन वीडियो बना दूँ जो मेरे वीडियो से रिलेटेड है, जो मेरे वीडियो का इंट्रोडक्शन दे दे सामने वाले को। दो मिनट में इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम पे एक मिनट में मैंने छोटा सा वीडियो बनाया, जैसे मैं एक ट्रेलर बनाता हूँ मूवी का, वैसे मैं मेरे बड़ा वाला अगर मेरा कोई वीडियो, मतलब दो घंटे का मैंने छत्रपति शिवाजी महाराज के ऊपर एक वीडियो बनाया, तो उसका डेढ़ मिनट का या दो मिनट का एक मैं ट्रेलर तो बना ही सकता हूँ इंस्टाग्राम पे डालने के लिए। अब आप जितना शॉर्ट बनाएंगे उसको, अगर आप आधे मिनट का बना सकते हो और उसको इम्पैक्ट ला सकते हो तो और बढ़िया है। जितना टाइम कम हो और जितना आप ज़्यादा इफेक्टिव बनाओगे उतना आपको क्या मिलेगा, ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलेगा। तो और एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, जैसे मैंने अभी YouTube का टाइमिंग बताया आपको अपलोड करने का, वैसे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम का टाइमिंग अलग अलग है, पर अभी मैं उसमें डीप में नहीं जाऊंगा इसमें, क्योंकि वो बात करेंगे तो हम लोग अपने सब्जेक्ट से भटक जाएंगे अभी यहाँ पे, और ये अपना वीडियो भी बहुत लंबा हो जाएगा। पर ध्यान में रखो, वो भी चीज़ें आप सीख लो कैसे अगर आपको इंटरनेट पे देखने को मिलेगी तो फेसबुक पे कौन से टाइम पे डालना है, ट्विटर पे कौन से टाइम पे डालना है, इंस्टाग्राम पे कौन से टाइम पे डालना है। मैं भी इसके ऊपर एक नए वीडियो में बात करूँगा अपने आगे आने वाले कि ये सारी चीज़ें कैसे मेंटेन करनी, पर इस वीडियो में नहीं करे, वो टाइमिंग आपको देखना पड़ेगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको, जब आप ये शेड्यूलिंग करोगे तो आपको हमेशा आगे आने वाले वीडियो का एडवर्टाइज करना है। अगर आप YouTube पे देखोगे तो आपको दिखाई पड़ता है कि हाँ अभी ये सब्जेक्ट के ऊपर प्रीमियर हो रहा है। कोई भी बड़ा यूट्यूबर होता है वो क्या करता है, आगे वो किस चीज़ के ऊपर बात करने करने वाला रहता है उसका हमेशा एडवर्टाइजिंग करते रहता है कि चलो इतने टाइम पे मैं लाइव आने वाला हूँ, इतने टाइम पे ये टॉपिक पे बात होने वाली है। तो आप ये चीज़ YouTube पे कर सकते हैं कि हाँ अभी ये टॉपिक है तो मैं ये टॉपिक के बाद बात कर, एक घंटे बाद बात करने वाला हूँ, एक दिन के बाद बात करने वाला हूँ। अगर आपके दो वीडियो में बहुत बड़ा गैप आ रहा है, आप बना नहीं पा रहे हो, आप चाहते हो कि बनाओ कंटिन्यूसली फिर भी नहीं बना पा रहे हो, टाइम गैप बढ़ रहा है आपका कि एक दिन दो दिन गैप बन रहा है, तो आप क्या कर सकते हो कि बीच वाले टाइम में आप कोई बढ़िया सा एक पोस्टर बना के फेसबुक पे डाल रहे हो कि चलो कल मेरे का ये वीडियो आने वाला है शेड्यूलिंग करने का है, परसों मेरा वीडियो आने वाला है। तो उससे क्या होता है कि आप ऑडियंस के साथ आपके कनेक्टेड रहते हो, आप उनको एंगेज करके रखते हो, उनको कुछ ना कुछ देते हो, आप क्यूरियोसिटी, आपके चैनल को कनेक्ट करने का कुछ ना कुछ बहाना देते हो, आप उनकी निगाहों में बने रहते हो, आपका वीडियो भी नहीं आएगा तो भी आप उनकी निगाहों में बने रहोगे। तो ये आगामी वीडियोज़ जो आपके आने वाले हैं उनका आपको प्रमोशन करना भी बहुत ज़रूरी है।
तो जब आपके वीडियोस कंटिन्यूसली नहीं आ रहे, आप वो टाइम, उसमें टाइम फ्रेम बढ़ता जा रहा है, दिन लगते जा रहे हैं, आपको दो दिन चार दिन का गैप पड़ता जा रहा है, तो आप क्या कीजिए, आने वाले टॉपिक का प्रमोशन करते रहिए, सोशल मीडिया पे करते रहिए, YouTube पे करते रहिए, या जहाँ भी आपको पॉसिबल हो, किसी ग्रुप में वर्बली आप कर रहे हो वो करते रहिए। तो ये कुछ क्या है बेसिक चीज़ है शेड्यूलिंग और शेयरिंग के बारे में। सबसे पहली चीज़ अभी हम समराइज़ कर लेते हैं, आधा घंटा होने के लिए आ गए तो हम लोग समराइज़ कर लेते हैं कि पहली जो चीज़ है आपको क्या करनी है कि कंटेंट के ऊपर ध्यान देना है। आपका कंटेंट यूनिक होना चाहिए, आपका कंटेंट क्वालिटी होना चाहिए और आपका कंटेंट ऐसा होना चाहिए जिसको लोगों को ज़रूरत हो। अगर लोगों को ज़रूरत है वही कंटेंट आप लोगों को दोगे तो लोग आपके चैनल को ढूंढते हुए आ जाएंगे, आपको कहीं पे शेयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी आपको अगर आपका YouTube चैनल नया है या आप और अपना ऑडियंस बेस बढ़ाना चाहते हो तो उसके लिए स्ट्रेटजीज है। फेसबुक या सोशल मीडिया पे कैसे कैसे बाकी के जो platform है वहाँ पे कैसे आप शेयर करोगे आपके चैनल। अगर आपको मैनुअली शेयर करने में दिक्कत आती है इन सारे इस पे जाके चैनल्स पे जाके शेयर करने में, अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे जाके, फेसबुक ट्विटर इंस्टाग्राम में आपको टाइम नहीं मिलता, टाइम बहुत आपका वेस्ट हो रहा है, तो उसके लिए आपको कुछ टूल्स भी मिलते हैं जो टूल्स क्या करते हैं कि वन शॉट आपका सब चैनल्स पे आपका एक वीडियो शेयर कर देते हैं, पर उसके लिए आपको पैसे देने पड़ेंगे। और उस टूल्स का भी मैं रिव्यू करने वाला हूँ मेरे आ, आने वाले वीडियो में कि कौन से टूल्स है जो आपको हेल्प कर सकते हैं। पर उसमें क्या है, आपको इन्वेस्टमेंट कर, इन्वेस्ट करना पड़ेगा, आपका पैसा उनके पास जाएगा, आपके जो platforms है उनका यूज़र नेम पासवर्ड उनके पास जाएगा, तो उसका कोई सेफ्टी नहीं रहेगा आपको और सारी चीज़ें वो लोग जान लेंगे और पैसा भी देना पड़ेगा। और उतना सारा करके भी अगर आप वो जो आपने यूज़ किया है सॉफ्टवेयर ये सब शेयर करने के लिए, वो अगर ठीक तरीके से यूज़ नहीं कर पाए, उधर पे भी आप कंसिस्टेंसी नहीं रखेंगे, उस सॉफ्टवेयर का पूरा माइलेज आप नहीं निकाल पाएंगे, तो पैसा डाल के भी और वो सॉफ्टवेयर यूज़ करके भी आपका YouTube चैनल ग्रो नहीं करेगा। मतलब ऐसा नहीं कि मैंने वो सॉफ्टवेयर परचेज कर लिया कि चलो अब मेरे को मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने सॉफ्टवेयर परचेज कर लिया, मैंने एक YouTube का वीडियो नया बनाया, उधर पे पोस्ट कर दिया, वो सॉफ्टवेयर में सारे सोशल मीडिया platform पे पोस्ट कर दिया, अभी मेरा चैनल ग्रो करेगा, ऐसा नहीं। उधर पे भी आपको क्या करना पड़ेगा, हमेशा रिव्यू लेना पड़ेगा, उसका एनालिटिक्स देखना पड़ेगा, जो चीज़ें आपसे कम होती है वो चीज़ें आपको बढ़ानी पड़ेगी उधर पे, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी आप सॉफ्टवेयर लोगे तो भी। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिए जब आपको कोई भी अपना वीडियो YouTube पे अपलोड करना है, जब उसका शेड्यूलिंग करना है और अगर आपको शेयर करना है। तो अभी ये जो हमने बातें की, ये हमें वो प्राइमरी बातें की, डिटेल में हम एक एक चीज़ का आगे जाके एक एक वीडियो बनाएंगे, शेड्यूलिंग का एक अलग वीडियो बनाएंगे, फेसबुक शेड्यूलिंग का एक अलग वीडियो बनाएंगे, उसके लिए क्या करना है वो, और वो चीज़ें सीखते जाएंगे। तो अभी इधर ही रुक जाते हैं हम लोग। मैं आप सबसे हमेशा की तरह इस बार भी गुजारिश करना चाहूँगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगे आप मुझे बताओ नीचे कमेंट करके। अगर आप और कुछ सीखना चाहते हो और आप चाहते हो कि मैं इसी टॉपिक के ऊपर कोई दूसरा वीडियो बनाऊं तो आप वो मुझे सजेस्ट कर सकते हैं नीचे कमेंट रख के। मैं पूरी कोशिश करूंगा मेरी तरफ से वो वीडियो बनाने के लिए।
और आपको ये वीडियो कैसे लगा ये भी मुझे आप बताइए। आने वाले वीडियोस देखने के लिए Kimantu Live चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बटन ऑन रखिए ताकि आपको YouTube मार्केटिंग के नए नए टिप्स मिलते रहे और आपका चैनल ग्रो करता रहे। ठीक है फिर दोस्तों, आज हम यहीं पे रुकते हैं, मिलते हैं अगले एपिसोड में। अगले एपिसोड में हम लोग देखेंगे कि YouTube चैनल मैनेज कैसे करते हैं। कि अभी ये क्या हो गया कि हमने शेड्यूलिंग किया, हमने शेयरिंग किया, तो आप बोलोगे हो गए ना सर, अब और क्या मैनेज करना है YouTube चैनल को? नहीं, YouTube चैनल मैनेज करना एक अलग प्रोसेस है, ये शेड्यूलिंग और शेयरिंग एक अलग प्रोसेस है। आपको YouTube चैनल के मैनेजमेंट के ऊपर भी ध्यान देना पड़ता है। तो हम अगले वाले वीडियो में देखेंगे how to manage your YouTube channel. चलिए फिर यहीं पर रुकते हैं, अभी आप मुझे इजाज़त दीजिए। शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच.